बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ Iftar स्पेशल बहुत ही मज़ेदार Chicken sandwich की रेसिपी शेयर करूँगी। बहुत ही ये टेस्टी और क्रीमी सैंडविच बनते हैं, सिर्फ 10 मिनट में आप इसको आसानी से बना सकते हैं। कोई भी इवेंट हो या बच्चों के लंच बॉक्स के लिए भी ये बेहतरीन रेसिपी है, बहुत ही मज़े के होते हैं। तो चलें फिर स्टार्ट करते हैं रेसिपी को। पैन को मैंने मीडियम टू लो फ्लेम पे रखा है। अब इसमें मैं डालूंगी वन टेबलस्पून बटर। बटर को मेल्ट कर लेंगे। बटर जैसे ही मेल्ट हो जाएगा तो उसमें मैं डालूंगी चिकन। 200 ग्राम चिकन ली थी, बोनलेस चिकन मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ। उसके मैंने छोटे पीसेस कर लिए थे। अब इसको मैं डाल दूँगी पैन में और इसको बटर के साथ सौटे कर लेंगे ताकि अच्छा सा इसमें बटर का फ्लेवर आ जाए। एक मिनट के लिए बटर के साथ भी इसको मैंने पका लिया है और देखिए चिकन का जो कलर है वो चेंज हो गया है। अब इसमें मैं डालूंगी वन टीस्पून क्रश किया हुआ लहसुन और लहसुन के साथ भी चिकन को एक मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे ताकि अच्छा सा इसमें फ्लेवर आ जाए। अब इसमें मैं डालूंगी वन फोर्थ टी स्पून नमक और वन फोर्थ टी स्पून ही काली मिर्च का पाउडर। अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेंगे और एक मिनट के लिए इन दोनों चीज़ों के साथ भी पकाएंगे ताकि अच्छा सा चिकन में काली मिर्च का और नमक का भी फ्लेवर आ जाए। अब इसमें डालूंगी एक गिलास पानी और पानी डालकर इसको मिक्स कर लेंगे और इसको कवर कर देंगे ताकि चिकन जो है वो अच्छी तरह से गल जाए। तो यहाँ देखिए मैं इसको कवर कर दूंगी और मीडियम टू लो फ्लेम पे इसको 10 मिनट के लिए कुक कर लेंगे। 10 मिनट हो गए थे तो चिकन का पानी जो है वो काफ़ी खुश्क हो गया था और चिकन भी बहुत अच्छी तरह से गल गई है। अब स्पैचुला की मदद से ही मैं इसको श्रेड कर लूँगी। चिकन बहुत ही गर्म है और बहुत ही सॉफ्ट है तो इसीलिए आसानी से स्पैचुला से ही श्रेड हो जाएगी। अगर आप चाहें तो इसको बाउल में निकाल कर हाथों से भी श्रेड कर सकते हैं। तो जैसे ही गर्म चिकन हो तो उसी टाइम उसको श्रेड कर लें तो वो आसानी से श्रेड हो जाएगी। यहाँ देखें कितने अच्छे चिकन के पीसेस हो गए हैं। फ्लेम को मैंने ऑफ कर दिया है और चिकन को पैन में ही रहने देंगे ताकि अच्छी तरह से चिकन ठंडी हो जाए, क्योंकि सैंडविच बनाने के लिए इसमें ऐड करेंगे मेयोनीज़ और मेयोनीज़ जो है वो गर्म चिकन में नहीं डालेंगे। तो चिकन जो है वो अच्छी तरह से ठंडी हो गई थी। अब इसको मैं बाउल में निकाल लूँगी। तो इसी तरह से चिकन के छोटे-छोटे से पीसेस होने चाहिए। अब इसमें मैं डालूंगी गाजर। एक गाजर ली थी जिसको मैंने ग्रेट कर लिया था। दो से तीन टेबलस्पून शिमला मिर्च ली थी जिसको मैंने बारीक चॉप कर लिया है। दो हरी मिर्चें ली थी जिसको बारीक चॉप कर लिया था वो डालेंगे। हाफ कप सलाद पत्ता लिया था जिसको बारीक चॉप कर लिया था वो डालेंगे और हाफ कप ही मैं इसमें मेयोनीज़ यूज़ करूँगी। आप चाहें तो थ्री फोर्थ कप भी मेयोनीज़ यूज़ कर सकते हैं, ये आपके टेस्ट के ऊपर डिपेंड करता है। अब इसमें मैं डालूंगी कुछ स्पाइसेस। वन टीस्पून सफ़ेद मिर्च का पाउडर और वन टीस्पून ही काली मिर्च का पाउडर, हाफ टी स्पून नमक।
अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करते वक्त मैं इसको चेक करूँगी, अगर मुझे मेयोनीज़ कम लगी तो मैं इसमें और डालूँगी। तो यहाँ मैंने जो वेजिटेबल्स का इस्तेमाल किया है वो मेरी फेवरेट वेजिटेबल्स हैं। आप चाहें तो अपनी पसंद की कोई भी सब्जियाँ इसमें यूज़ कर सकते हैं, तो बहुत मज़े की लगती हैं। तो यहाँ देखिए मिक्सचर को मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है और मैंने इसमें और मेयोनीज़ ऐड नहीं की। ये बिल्कुल परफेक्ट बन के तैयार हुआ है। इसकी कंसिस्टेंसी आप चेक करें कि कितनी ज़बरदस्त बनी है। ना ही ज़्यादा रनी होना चाहिए बैटर और ना ही ज़्यादा थिक होना चाहिए। तो ये बिल्कुल परफेक्ट बना है। अब यहाँ मैंने ब्रेड ली है और उसके एजिस को काट लूँगी। आप चाहें तो इसके साथ भी इसके सैंडविचेस बना सकते हैं और ये एजिस मैं ज़ाया नहीं करूँगी, इनको मैं ब्रेड क्रम्स में यूज़ करूँगी। इसके बहुत ही अच्छे ब्रेड क्रम्स बन के तैयार होते हैं और मोस्टली बच्चों को भी ये पसंद नहीं होते, तो मैं इसके बगैर बना रही हूँ। तो यहाँ देखिए मैंने सारे एजिस जो है ब्रेड के काट लिए हैं और जब भी आप सैंडविच के लिए ब्रेड इस्तेमाल करें तो वो बिल्कुल फ्रेश होनी चाहिए। तो इसी तरह मैंने सारे स्लाइसेस के एजिस काट लूँगी। अब मिक्सचर को स्लाइस पर स्प्रेड करेंगे। तो मैं यहाँ बटर का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ क्योंकि मैं Iftar के लिए बना रही हूँ, तो सैंडविचेस हैवी हो जाएंगे। आप चाहें तो बटर लगाएं सबसे पहले स्लाइस पर और फिर उसके ऊपर स्प्रेड लगा लें। तो यहाँ देखिए मैंने मिक्सचर को अच्छी तरह से स्प्रेड कर दिया है पूरे स्लाइस पर एजिस तक। ज़्यादा भी नहीं लगाना मिक्सचर क्योंकि जब हम इसको काटेंगे तो मिक्सचर बाहर निकल आएगा। अब दूसरा स्लाइस इसके ऊपर रखेंगे, हल्का सा इसको प्रेस करेंगे और इसको ट्रायंगल शेप में काट लेंगे। तो बहुत ही ज़बरदस्त और टेस्टी जो है Chicken sandwich बनके तैयार हो गया है। तो मैंने सारे सैंडविचेस इसी तरह बनाकर तैयार कर लिए हैं। आप Iftar से पहले इनको तैयार करके रख लें या आपके घर में कोई दावत है तो इसको पहले से ही बना के रख लें, तो ये बहुत ही प्रेजेंटेबल लगते हैं और खाने में तो बहुत ही टेस्टी होते हैं। और अगर आपने किसी इवेंट में बनाए तो सारे मेहमान आपसे इसकी रेसिपी ज़रूर पूछ के जाएंगे, इतने ये मज़े के बनते हैं। तो ये देखिए कितने अच्छे ये सैंडविचेस बन गए हैं। सिर्फ 200 ग्राम चिकन में ढेर सारे सैंडविचेस बना के आप तैयार कर सकते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही मज़ेदार Chicken sandwich तैयार हैं, बहुत ही टेस्टी बनते हैं। तो व्यूअर्स ये थी आज की मज़ेदार सी रेसिपी। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगे तो जल्दी से SUBSCRIBE करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मज़ेदार सी Ramadan की recipes आपसे मिस ना हो सके। तो बहुत ही मज़ेदार क्रीमी Chicken sandwich की रेसिपी आपने ज़रूर ट्राई करनी है। इंशाल्लाह मिलेंगे अगले कुकिंग व्लॉग में फिर एक नई रेसिपी के साथ। मुझे अपनी ख़ास दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।